हलो स्टुडेंट्स आएम लक्षमी आदो योर साइन्स टीचर तूड़े वी विल डिस्कस्ट एबाउट वर्मोर टॉपिक अफ चैप्टर सेकेंड दाट तो आज हम अस्थाई दात के बारे में रीट करेंगे जब भच्चा साथ साल का हो जाता है तो नए दाट जो है वो बढ़ने लगते हैं और दूद के दान बाहर निकल आते हैं इन्हें हम अस्थाई दात कहा जाता है या इन्हें अस्थाई दात कहते हैं क्योंकि ये जीवन के अंत तक हमारा सपोर्ट करते हैं लेकिन केवल अगर इनकी देखभाल करें तब दूद के दातों की तरहे अस्थाई दात भी हमारे जो है वो चर्डों में बढ़ते हैं स्टेज में बढ़ते हैं आम तोर पर सभी लेकिन अंतिम चार जो होते हैं वो बच्चे के बारा साल के होने तक निकलते हैं अस्थाई दात चोते दूद के दातों से अलग होते हैं नमबर में और प्रकार में भी there are 32 of them as in the case of milk teeth there are 4 incisors each in the jaw, upper jaw and lower jaw इनमें से 32 हैं दूद के दातों के केश में या मामले में उपरी जबडे और निचले जबडे में प्रतेक में 4 incisors होते हैं यानि कि incisor teeth जो हमारे हैं वो प्रतेक जबडे में 4 होते हैं यानि कि upper jaw में भी 4 और lower jaw में भी 4 that's make 8 incisor in all तो total जो है 8 incisor होते हैं चार उपरी जबडे में 4 निचले जबडे में तो total 8 incisor होते हैं there are 4 canine 2 चार canine भी होते हैं one on either side of the incisor in each jaw जो है वो प्रतेक जबडे में incisor के दोनों तरफ एक एक होते हैं यानि कि जो हमारा पिछले भाग में premolars और molar दात आते हैं जो हमारे बड़े और चंकी होते हैं यह जो है भोजन को चबाने और पीसने के लिए होते हैं there are two premolars next to each canine प्रतेक कैनाईन के बगल में दो premolars होते हैं यह कैनाईन के बगल में premolars होते हैं that makes eight premolars four in each jaw प्रीमोलर जो होते हैं वो eight दांत में करते हैं बनाते हैं और एक जबडे में चार होते हैं तो फोर एक जबड़े में फोर एक जबड़े में तो प्री मोलर भी हमारे एट होते हैं There are no pre molars in the set of milk teeth Milk teeth के set में जो है प्री मोलर स्थीट जो है वो absent होते हैं नहीं होते हैं Then comes the molar The biggest of the teeth फिर सके बाद जो हमारा है वो molar निकलता है जो दातों में सबसे बड़ा होता है मोलर जो हमारा टित होता है वो biggest टित होता है और बैक में पाया जाता है there should be 12 मोलर्स in all 6 in each jaw but many people have only 8 मोलर्स सभी में 12 मोलर्स होते हैं और प्रत्ते जबडे में 6 जनी कि एक जबडे में 6 टित होते हैं मोलर्स और एक जबडे में 6 टोटल 12 टित होते हैं लेकिन कई लोगों में केवल 8 मोलर्स होते हैं the last molar on each side of the two jaw is called the wisdom teeth दो जबडे के प्रतेत तरफ अंतिम मोलर्स को हम ज्यान दात कहा जाता है wisdom tooth कहते हैं usually these molar appears between the age of 17 and 25 आम तोर पर ये molar 17 और 25 उम्र के बीच में निकलते हैं they are called wisdom teeth इन्हें हम अज्यान दात कहते हैं because क्योंकि by that age of one is supposed to be wise or know more about things क्योंकि उस उम्र तक व्यक्ति को बुद्धिमान माना जाता है या चीजों के बारे में अधिक जानकारी होती है people who do not have wisdom teeth have 28 teeth in all जिन लोगों के पास ज्यान दात नहीं होते हैं wisdom teeth नहीं होते हैं उनके केवल 28 teeth total होते हैं तो इस पर्मानेंट इत को आप फिर से रीट करेंगे भीस लोगों के झापनों के को आप झीजों के ये ये इस Bra़ist primo स tehdापky छों का ज्यान ज्यान एग के बाके को राके क एदा में लोगों कि अपिर GIRल